मैं आपको समझा रहा हूँ practical में भीरीदर क्या होता है तो जैसा कि आपके पीटी आर का एक भीरीदर देख रहे है इसको सबसे पहले हम उपर से देखते हैं ऊपर क्या हुगा यह कंजर्वेटर से जुड़ा हुगा है तो इसमें एक चीत देखो यह नीचे से जुड़ा है त जहां पर हवा रहती है नीचे नहीं खुला है जुड़ा जरूर नीचे लेकिन जो इसका ओपन पॉइंट है वह उपर है वहां पर देखो क्लैम्प लगा हुआ है ठीक है ग्लैक्स भी लगी है कभी हटाना होता है तो अपन हटा लेते इस तरीके से यहां पर आ गया है अब य सिलका जेल भराज है और देख से फेले हम इसको पाद से लें से लोगा, हम लोगा है इस देखा हुआ हुआ है और 4 किलो की प्राल दिया ह मिर चारक्राइर बात ओर कम ज्यादा होता ही अब उसके तो ये पूरा का पूरा हो गया है अपना अब मैं यह बताऊंगा Var即 Leave Mmud तो टेल भड़ेगा तो चैनल का प्रिशार बढ़ेगा अबो हवा होगी न से आज़ बाहर इसमें हवा आएगी तो यह सबसे पहले कार्म जाएगी जी हवा सिलका जेल से होती हुए निकल जाएगी जो है अब क्या होगा कि यह सांस छोड़ना हुआ अब दूसरा काम क्या आता है इसका सांस लेना कैसे आता है तो अब ठंडा होगा तो वहां पर क्या है हवा की जरूत इस हुआ है को चीजब कर का आता है इतिवा सिलका जल से पकराथे है तो जितनी बार टकराती और फिर्व मैं जितनी नमी होती है वो वह सब सिलका क्यारे जो उपर पॉइंट पर पहुंचती है तो बिल्कुल शुक्स यानि जिसमें नमी नहीं है इस तरीके की हवा पहुंच जाए ठीक है उससे वह सीधी देखो बिल्कुल नीला है तो नीला है इसका मलब सही होता है अब मैं आपको खराब सिल्का जैल भी दिखाऊ अब इस वाले ट्रांसफार्मर में अगर आपको दिख रही हो तो इसमें क्या है थोड़ी सी खराब सिल्का जैल है